अब यह वीडियो वीडियो हम सीखेंगे हाउ टो इलेट खाल सुंसर्ट कोस जो घर बनाने में जो कोस्ट निकलती है और कैसे निकलते हैं अब बनाने में कितना कोश्ट आजाएं जैसे कि आपका घर बनाना होता है वह ओता है एक ओनर जैसे कि आप क्या करें तो आप को खाल करें तो आप को क्या करेंगे तो आप जाएंगे रोड़ ओड़ न तो आपको ब्रॉइंग निकल वालेंगे तो वो ड्रोइंग आप उसको पास कर रख लेंगे उससे तो उसी देंग यह सिंगल प्लू ना देगा जैसे कि आपका वुल्डिंग तीन मंज्ञा दो मंज्रा तो उसमें क्या करते हैं कि एक फ्लूर आपका जाता है उसी फ्लूर के ज़ोंगा वहीं है आपके पास वार्श के अपने घर मना आपको यह हो गया सिंगल फिलूर के लिए ठीक है इसका सब्सक्राइब ट्रबूर रहे लिए तो आपको बार्श किस्का तो बारश को गया तो 800-1200 यह पर गुना यह सिंगल एक फ्लूर के लिए अध्यक्त आपको जितने भी अपने घर बना एक यह वे वह पहिंदा र床गा तो इस एरिया में आप complex मेरेमेंट हो जाती है तो ही मेजर मेंट आपकी होगी कि हमने कितना कि इसके बाद ठीक है ओनर होगा अटाक्टर हो गया ऑप अप जो ऑनर होगा पलिंटरियर इरेट पर देगा एक बस घर बनाना फिनिशिंग तक है उसमें इसमें चैस प्याइब आपको बता देगा तोटल काम करके देना है प्लास्टर एलेटिकल फिटिंग डोर एंड वींडो एवरीटिंग तो बैडवेर तो आप पर रहता है अगर आप भी लेते हैं तो वह एक्स्टा पर और जो फिटिंग हो जाएगी वह भी इसके अंदर जाती है जैसे कि आपको अलग से गीजर लगवानी है तो वह आईटम में जुट जाएंगे अलग से आघे देख लेते हैं फ़र्स्ट क्लास फिर्स्ट क्लास बिल्लींग रहेगी जिसके अंदर आपको डोर विंडो परेंट अच्छा पॉइंट रहेगा अच्छा प्लम्बिंग फिटिंग से रहेगी बाइट करें यह प्रस्ट क्लास बिल्दिंग के लिए जिसमां जो रेट होता है 1200 स्वेट इसमें हाई हाई रेट आ जाते हैं जिसमें आपका पत्थर आ जाता है पत्थर बहुत अच्छा पॉल अप्वालिटी का जाएगा उसके बाद बात्रूम में जो फिटिंग सोती है सी हो जाएगी जो तंकी हो ठीक है फोपर के अंदर और अपके ऐसागवान के अन्दर हो जाएगे जो आपके अजाटे क्लास बेंगेए वही आईटम स्वेडिंग जैसे कि दर्वाजा आपका लकून से लगड़ी उसमें यूज करेगा फ्लूरिंग है फ्लूरिंग में क्या लगाएगा टाइल लगाएगा पत्थर लगाएगा जीनिक अंदर पत्थर कुन सा लगाएगा तो वह डिपेंड करता है आपके रेट से उपर उसके पाद एक थार होती है वह आपको नहीं लगाएगा फ्लूरिंग में आपको टैल लगा देगा ठीक है या फिर नहां भी लगाएगा डिपेंड करता है उसके पर रेट के उपर जाएगा तो इस तरह से आपको थर क्लास बिल्डिंग करना चल जाता है उसके पाद एक्जेंपल देख लेते आपका यह 4-10 आपका 40-30 है आपका फोटी एया लेकिन अपने घर बनाना कहां पर इतने ब्लोट पर यह पीर अपको 30 पर सेंट या फिरी रहता है यह आपका खाली रहना है तो यही आपका मेज़र्मेंट तो यह मेज़र्मेंट क्या हुआ 900 square feet आपका क्या है प्लीन पेडिया रेट है और रिडिल के अज निकालते हैं आपका 900 आटम्स आजाते हैं जो इसमें आपको दे दी जाते हैं ठीक है फुलूरिंग में को बहुत अच्छा मार्बल यूज करना है गरे नाइट का तो यह डिफेरेंट करता है आपके उपर रेट के उपर उस्पास दोनों को हम करते हैं तो दस लाख आठ दस लाक असी हजार रुप सबस्बार करें आपके सबस्द्रण शुपस्द संब्रुक्राइब अब खुद मैं तरफ सब दूंगा सेमेंट चैन्ड एग्रिगेट अपका मार्बल फ्लोरिंग के लिए भी टैल्स के लिए जैसे भी चौपी मुझे आइटम लगाना है सब को निकला रहता है भाहर वही मेजर करता है ठीक है कोई पुर्ण जगन आपता है जो अब बाहर का जो मोचली जो बीच वाला होता है वह क्या करता है यह प्लिंग अपर इसको कुछ बसता है उसका रेट आल्मुस्ट चल ला है घरों के अंदर कहीं पर जो आल्मुस्ट आर पास में चल ला है तो बार 120-250 स्क्रेट पर स्वेर फिट जैसी कि सिंगल इस्टोरी बिल्ड है जैसे कि फर्ष्ट फेट वोर ज्यादा रेट ले लेता है तो दो शुपीत से 220-2 पीट अपको कोई प्लोट है 150 रुपे फिट जो आपको जो जाए जो स्लैब है अपको घर बना रहे हैं तो तो दोनों को यह मेजरमेंट होगा तो कितना हुआ 300 स्केर फीट आपका यह एरिया बन गया संचेर तक प्लोट का इरिया जिसमें आपका घर बनाया प्लिंद एरिया ठीक है यह प्लोट एडिया नहीं आएगा प्लिंद एरिया प्लिंद एरिया प्लिंद में जिसमें आप घर बनाते हो उसमें उसमें संचेर आगया 120 स्केर फीट तो हाउस कोस्ट क्या से निगा लेंगे आपके पास जो स्लैब का एरिया आए 30 स्केर फीट और जो रेट है 150 स्केर फीट तो दोनों का हम जोड़ते हैं तो एक लाग अठार छोंटे में आजयरे अपका कोस्ट आ जाता है तो सबसे वह bet यह रहता है कि इसमें अहला मंगते हो दूइंग तो सबसे हों HAned गए आप 3000 नंबर 3 सबसे हैं पर होताई कहां का आप होता है चहां पर जैसे कि घाओं या पीए एक सहर है तो उसमें बजट उसका कम है तो वो बजट के अप्वाडिक क्या करता है खुद से ही जैसे कि मैं हो तो मैं अपना मकान खुद से बनाऊंगा मैं इसमें खुद कॉंटेक्ट रहाँगा अब मुझे क्या करना है मुझे मैं टेल भी मेरा यह लगते हैं कि समेंट सेंट सेंट सब्सक्राइब कर एंड तक कितने समय गड़ा और कितना रेट है जैसे कि चालैस तो आपको गुना हो यह को तो तो वो तो वो तो वो तो वह इसमें आइटम रेख जो भी होती है सेडूल बनता रहता है अपका खुद से जैसे में हूं मैं खुद से लेगा इस्टार्टिंग से लेगर से लेगर कली प्रिंटर और पॉपर वो दूब तो मेहीं को कर तो एक फांडिश außer समय के अंदर तो लोलाक और बीस लनाओ रुपे कोश्ट आ गया डिकार बनाने में दो मंजूर है तो इसको टू से में डिवाइड कर दूंगा यह सिंगल फूर के लिया जाएगा अब मेरा प्लिंज रिया है है प्लिण टेरिखरेट है मेरा सब्सक्राइब झाफ की जए बारा सुप स्केयर फीट है प्लिण तो अम मैं क्या करूं गा इस रेट से मैं प्लिंट अरिया से भाग कर दूंगा संपोच कि यहां पर 10 लांत आ जाएगा इसको 2 से भाग करेंगे दो कितना स्केर्फिट मेरा कितना रेट आया ठीक है तो इस तरह से हम को पॉस्ट पाइंड आउट कर लेते हैं तो बस आज के लिए ही इतना ही तो मिलते हैं ना इस वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई